Hello everyone, welcome to FOUNDATION CLASSES BY AMIT. अगर आप किसी भी teachingexams की तैयारी कर रहे हैं तो ये क्लासेस आपके लिए मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसलिए अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर प्रेस कर जो ऑल नोटिफिकेशन है उस पर आप क्लिक करें ताकि जब भी मैं कोई क्लास अपलोड करूं आपके पास सबसे पहले पहुंचे। अच्छा देखिए, काफ़ी बार क्या होता है ना, जो क्लास की नोटिफिकेशन है वो आपके पास समय पर नहीं पहुंचती है और काफ़ी बार ऐसा भी होता है, आपको अच्छे से पता है, मैं हमेशा अपना बेस्ट देता हूँ और बेस्ट मटेरियल प्रोवाइड करवाने के लिए, बेस्ट तरीके से चीज़ों को करवाने के लिए लगता है समय। इसलिए जो काफ़ी बार जो क्लासेस है ना वो आपके सही समय पर अपलोड नहीं हो पाती है। तो इसके लिए आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। टेलीग्राम ग्रुप को आप ज्वाइन कर लीजिए, इसका जो लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। इससे क्या होगा ना, जब भी मैं कोई क्लास अपलोड करूंगा तो अपलोड करने से पहले लगभग हाफ या फिर एक आवर पहले मैं टेलीग्राम ग्रुप में जो टाइम टेबल है क्लास का वो अपलोड कर देता हूं, तो आपको भी पता चल जाएगा कि हाँ क्लास किस समय आने वाली है और आप भी उसके लिए प्रिपेयर हो जाएंगे, ठीक है ना। तो मुझे भी प्रॉब्लम नहीं होगी और आपके लिए भी ईजी होगा। और देखिए, आप टेंशन मत लीजिए, आपका हंड्रेड परसेंट जो सिलेबस है ना वो मैं समय पे पूरा करवाऊंगा। चाहे मुझे दिन में तीन क्लासेस डालनी पड़े, चाहे फिर चार क्लासेस डालनी पड़े, आपका सिलेबस हंड्रेड परसेंट कंप्लीट होगा। आप इसलिए टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए ताकि अगर मैं अनएक्सपेक्टेड समय पर क्लास डालता हूँ ना तो आपको पता चल जाए, ठीक है। अच्छा, इसका जो लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। जब भी मैं क्लास अपलोड करूंगा ना तो जो आपकी वीडियो है उसके डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा। और अगर उस लिंक से आप ज्वाइन नहीं कर पाते हैं ना तो आप एक काम करना, ये जो कॉन्टैक्ट नंबर है ना इन पे आप व्हाट्सअप कर देना, तो मैं आपको पर्सनली जो टेलीग्राम ग्रुप का जो लिंक है वो शेयर कर दूंगा और वहाँ से आप आराम से ज्वाइन कर पाएंगे। और जो लिंक है वो आपको इसी नाम से मिलेगा, FOUNDATION CLASSES के नाम से, ये इसी नाम से आपको चैनल मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए अब सेशन को स्टार्ट करते हैं। देखिए, आपकी जो सोशल साइंस है उसकी फिफ्टीन क्लासेस हो चुकी हैं, आज आपको सिक्सटीन नंबर की क्लास मिल जाएगी, ठीक है। आपको पता है हमने जो साइंस है उसको भी स्टार्ट कर रखा है, फोर क्लासेस कंप्लीट हो चुकी हैं, फाइव नंबर क्लास भी आपको प्रोवाइड करवा दी जाएगी। उसके बाद चलते हैं अब आगे। आज की जो क्लास है ये आपकी इंग्लिश की क्लास नंबर फाइव है। फोर क्लास आपकी हो चुकी हैं, आपको अच्छे से पता है। और मैंने आपको बोला था चाहे आप एसटेट देना, चाहे सी टेट देना, चाहे डी ट्रिपल एस बी हो, चाहे आपका chandigarh prt हो, आप किसी भी एग्जाम को देना, ये चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी ही मिलेंगी। और ये सभी आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, तो इनसे बाहर आपको कुछ भी नहीं मिलने वाला है। मैं आपको लगभग दो हज़ार से तीन हज़ार one word substitution हो गई, ईडियम फ्रेजेज हो गई, जो आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं वो आपको प्रोवाइड करवाऊंगा, ठीक है। तो आप आराम से इन क्लासेस को देखिए, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, An abnormal fear of high places. तो हाई प्लेसेस का मतलब क्या है? आपकी ऊंचाई पर जो जगह स्थित है ना, उनका मतलब हो गया। फियर का मतलब क्या होता है? डर होता है। तो an abnormal fear of high places यानी कि ऊंचाई से डर लगना। आप किसी ऊंची बिल्डिंग है ना उस पर नहीं रह सकते, आप जो ऊंची छत है उसके ऊपर, रूफ है उसके ऊपर आप खड़े नहीं हो पाएंगे। क्यों? क्योंकि आपको ऊंचाई से डर है, और वो आपका कहलाता है एक्रोफोबिया। क्या कहलाता है? एक्रोफोबिया। और मैं आपको हमेशा बोलता हूँ जो स्पेलिंग्स है ना मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपकी स्पेलिंग्स भी साथ के साथ रेडी हो रही हैं, इनको भी आप याद रखना। एक्रोफोबिया की जो स्पेलिंग्स है उसको आप देखना। तो इसलिए क्या बोलते हैं इसको? एक्रोफोबिया, यानी कि वह व्यक्ति जिसे ऊंचाई से डर लगता है, ठीक है। और एक मैंने आपको हाइड्रोफोबिया बताया था। हाइड्रोफोबिया, फोबिया का मतलब तो होता है डर, और हाइड्रो का मतलब क्या हो गया? पानी, यानी कि जिस इंसान को जल से, वाटर से जो अगर डर लगता है ना, तो वो आपका हाइड्रोफोबिया कहलाता है। और मैं आपको क्लेस्ट्रोफोबिया भी बता चुका हूं। क्लेस्ट्रो, अब क्लेस्ट्रो की स्पेलिंग आपको याद होनी चाहिए, C L A U S T R O, claustrophobia. अब क्लेस्ट्रोफोबिया क्या होता है? स्मॉल प्लेसेस से डर, स्मॉल प्लेसेस, जैसे लिफ्ट हो गई, तो अगर चारों तरफ से लिफ्ट बंद है ना, तो काफ़ी लोग ऐसे होंगे कि वो उस लिफ्ट के अंदर बैठने से ही डरेंगे, उसमें चलने से ही डरेंगे वो लोग। तो इसको बोलते हैं क्लेस्ट्रोफोबिया, यानी कि वो स्मॉल प्लेस हो गया और चारों तरफ से एकदम बंद है, तो इस डर को बोलते हैं हम क्लेस्ट्रोफोबिया, यानी कि स्मॉल प्लेसेस से डर होना, ठीक है, याद रखना आप। आगे बढ़ते हैं। Two words different in spellings and meaning but pronounced alike. इसका मतलब क्या होता है? यानी कि ऐसे दो वर्ड जिनकी स्पेलिंग्स भी सेम है और जिनका अर्थ भी सेम है, लेकिन हम उनको बोलते हैं अलग-अलग तरह से, यानी कि जब हम उनको प्रोनाउंस्ड करेंगे ना तो हम अलग-अलग वे में करेंगे, तो ये कहलाते हैं आपके होमोफोन्स। क्या कहलाते हैं? होमोफोन्स। दो शब्द वर्तनी और अर्थ में भिन्न है, लेकिन जब आप उनको उच्चारित करते हैं यानी कि बोलते हैं तब वो एक जैसे ही बोले जाते हैं, ये कहलाते हैं आपके होमोफोन्स। इस चीज को आप याद रखना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Feeding food made both of plants and flesh. तो अब आपको अच्छे से पता है प्लांट्स का मतलब क्या है, आपके पौधे हो गए, और फ्लैश का मतलब भी आपको पता है क्या होता है, मांस होता है, ठीक है। और फीडिंग का मतलब क्या होता है, खाना, ठीक है। फूड भी क्या होता है आपका खाना, यानी कि खाने को खाना। तो feeding food made both of plants and flesh, यानी कि वो व्यक्ति जो पौधों पर भी और जो आपके मांस है ना, दोनों चीजों को खाता है, यानी कि हर चीज को वो खा लेता है, तो क्या कहलाएगा आपका ओमनीवोरस। क्या कहलाएगा? ओमनीवोरस, यानी कि जो पौधों और मांस दोनों तरह के भोजन को खाता हो, क्या कहलाता है आपका सर्वाहारी, ओमनीवोरस। वोरस का मतलब क्या होता है, आपका खाना होता है, और ओमनी मतलब क्या हो गया, यानी कि हर चीज को, तो ओमनीवोरस यानी कि सर्वाहारी। इसी तरह मैंने आपको कार्निवोरस बताया था, C A R N I V O R O U S, और इसमें कार्नी का मतलब मैंने क्या बताया था, यानी कि जो सिर्फ और सिर्फ आपके मांस के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है, तो आपका क्या कहलाएगा, कार्निवोरस कहलाएगा, ठीक है। तो इन चीजों को आप याद रखना। आगे बढ़ते हैं।
The first public speech delivered by a person, देखिए क्या कह रहा है ये, फर्स्ट पब्लिक स्पीच है, यानी कि पहली बार वो स्पीच दे रहा है। तो इसको मैंने आपको पहले भी बता चुका हूं, the first public speech delivered by a person क्या कहलाती है, आपकी मेडन स्पीच। तो स्पीच तो आपको पता है, स्पीच यानी भाषण, और मेडन का मतलब होता है प्रथम, यानी कि जब पहली बार जो दिया गया भाषण होता है ना, वो कहलाता है आपका मेडन स्पीच। यानी किसी व्यक्ति द्वारा दिया गया पहला सार्वजनिक भाषण क्या कहलाएगा, उसका प्रथम भाषण, यानी कि मेडन स्पीच। और एक और चीज मैंने आपको बताई थी, extempore, E X T E M P O R E, extempore का मतलब भी मैंने आपको बताया था। क्या बताया था अगर आपको याद हो तो? एक्सटेम्पोर के अंदर मैंने बताया था कि वो स्पीच जो बिना किसी तैयारी के दी जाती है, without any preparation, without any preparation जो स्पीच दी जाती है ना, वो कहलाती है आपकी एक्सटेम्पोर। ये भी आप याद रखना। और स्पेलिंग्स तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये सारी यही चीजें रिपीट होती हैं आपकी, तो याद रखनी है ये, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। उसके बाद आता है animals who live in herds. Herds का मतलब होता है झुंड के अंदर, यानी कि एक तरह से आप ग्रुप बोल सकते हैं, ग्रुप के अंदर। तो एनिमल्स यानी कि वो जानवर जो कैसे रहते हैं, झुंड के अंदर रहते हैं, वो क्या कहलाते हैं, आपके ग्रीगेरियस बोला जाता है। ग्रीगेरियस स्पेलिंग को आप याद रखना, G R E G A R I O U S, यानी कि ग्रीगेरियस, यानी कि वो एनिमल जो आपके झुंड में रहते हैं, ठीक है। जैसे देखिए जानवरों का झुंड में रहना, एक साथ रहना या फिर ग्रुप के अंदर रहना, क्या कहलाएगा आपका ग्रीगेरियस। आगे बढ़ते हैं। ए फोर फुटेड एनिमल, यानी कि वो जानवर जिसके क्या हो, चार, और फुट का मतलब क्या होता है, पैर हो, यानी कि वो जानवर जिसके चार पैर हो, क्या कहलाएगा आपका क्वाड्रप्ट कहलाएगा, क्वाड्रप्ट कहलाएगा, Q U A D R U P E D, ठीक है। यानी कि चार पैरों वाला जानवर, यानी कि जिसके चार क्या हो, चार पैर हो, जिसको हम चौपाया भी बोलते हैं। चौपाया, चौपाया का मतलब क्या होता है, चार पैरों वालों, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। A person who believes in the total abolition of war, ये मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, यानी कि वो व्यक्ति जो क्या करता है, जो वार है या युद्ध है, उसका कंप्लीटली विरोध करता है, उसके अंदर बिल्कुल भी विश्वास नहीं रखता है, तो वो क्या कहलाएगा, वो कहलाता है आपका पैसिफिस्ट। क्या कहलाएगा, पैसिफिस्ट, यानी कि एक व्यक्ति जो युद्ध के पूर्ण उन्मूलन, उन्मूलन का मतलब क्या होता है, उसको खत्म करना, उसके अंदर विश्वास रखता है, क्या कहलाएगा आपका शांतिवादी, यानी कि पैसिफिस्ट कहलाएगा, याद रखना आप, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। A place where government and public records are kept, यानी कि वो जगह है जहां पर वो आपके क्या हो, सरकारी या फिर आपके पब्लिक यानी कि सार्वजनिक, ठीक है, दोनों चीजें क्या रखी होती हैं आपकी, रखी जाती हैं, वो रिकॉर्ड्स वहां पे रखे जाते हैं, वो क्या कहलाता है आपका आर्काइव, क्या कहलाएगा आर्काइव। और स्पेलिंग को आप मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको आप याद रखना, ठीक है, A R C H I V E, ठीक है, आर्काइव। तो वह स्थान जहां पर सरकारी और जो सार्वजनिक अभिलेख है ना वो रखे जाते हैं, क्या कहलाता है आपका पुरालेख, यानी कि आर्काइव कहलाता है, याद रखना आप, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
The animals of a particular region, यानी कि कोई विशेष क्षेत्र है और उस विशेष क्षेत्र के अंदर जो एनिमल्स मिलते हैं ना, जो जीव जंतु मिलते हैं ना, तो वो क्षेत्र क्या कहलाता है? तो वो कहलाता है आपका fauna, F A U N A, fauna. और देखिए एक वर्ड होता है आपका flora, F L O R A, ठीक है, फ्लोरा। अब ये फ्लोरा क्या होता है? तो यहाँ पर तो बात हो रही है आपके जीव जंतुओं की, यानी कि एनिमल्स की, और फ्लोरा का मतलब होता है वनस्पति, यानी कि आपके पेड़ पौधे हो गए। तो वो स्थान जहां पर आपकी वनस्पति पाई जाती है ना, कोई विशेष तरह की वनस्पति या पेड़ पौधे पाए जाते हैं, वो कहलाता है आपका फ्लोरा। तो इन दोनों वर्ड्स को आप काफी बार एक साथ देखते हैं, फ्लोरा एंड फोना, यानी कि वहां के जंतु, जीव जंतु और वनस्पति। तो इन दोनों को आप एक साथ भी काफी बार देखेंगे, फ्लोरा एंड फोना। तो आपको हंड्रेड परसेंट ये याद रखने हैं ये वर्ड्स, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, a round about way of speaking, ठीक है। अब देखिए राउंड अबाउट यानी कि चीजों को गोल गोल घुमाना। आपको किसी से कोई बात कहनी है लेकिन आप उस चीज को आप डायरेक्ट नहीं बोल रहे हैं, आप क्या कह रहे हैं, घुमा फिरा कर उस बात को बोल रहे हैं, तो वो कहलाता है आपका सरकमलोक्यूशन। और इस स्पेलिंग्स को भी आप हंड्रेड परसेंट याद रखना, काफी बार पूछी जा चुकी है, सरकमलोक्यूशन, ठीक है, यानी कि a round about way of speaking, यानी कि किसी भी बात को घुमा फिरा कर कहना क्या कहलाएगा, आपका सरकमलोक्यूशन कहलाएगा, याद रखना आप, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, one who is unable to pay डेप्ट, यानी कि वो व्यक्ति जो क्या नहीं कर रहा है, अनेबल है, यानी कि दे नहीं सकता किस चीज को, पे डेप्ट, अपना जो कर्ज है ना उसको नहीं चुका पा रहा है, नहीं दे पा रहा है, तो वो इंसान क्या कहलाएगा, वो इंसान कहलाता है आपका इंसॉल्वेंट। क्या कहलाएगा, इनसॉल्वेंट। इनसॉल्वेंट का मतलब होता है दिवालिया हो जाना एक तरह से, ठीक है, यानी कि वो व्यक्ति जो अपना कर्ज चुकाने के अंदर असमर्थ है, अनेबल है, क्या कहलाएगा आपका, दिवालिया कहलाएगा, इंसॉल्वेंट कहलाएगा, याद रखना है आपको, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, occurring at night. Occurring, occurring का मतलब होता है घटित होना, और नाइट का मतलब आपको अच्छे से पता है, यानी कि रात, यानी कि वो चीजें जो रात को घटित हो या रात में घटित होने वाला क्या कहलाएगा आपका, नोक्टर्नल कहलाता है। और स्पेलिंग आपको याद रखनी ही रखनी है, क्या कहलाएगा, नोक्टर्नल। और ये क्या मतलब इसका क्या होता है, रात्रिचर, यानी कि रात में घटित होने वाला क्या कहलाएगा, नोक्टर्नल, आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, determine the nature of the disease. अब देखिए डिटरमाइन यानी कि क्या लगाना, पता लगाना, the nature of the disease, रोग का, कि रोग किस प्रकार का है, उसकी प्रकृति क्या है, इसको हम क्या कहते हैं, इसको बोलते हैं हम डायग्नोज। अगर आपको अच्छे से याद हो, साइकोलॉजी के अंदर हम टेस्ट पढ़ते हैं, जैसे क्या होता है, पहले आपका डायग्नोसिस टेस्ट होता है और उसके बाद क्या होता है आपका रिमेडियल होता है, यानी कि डायग्नोसिस असेसमेंट और फिर रिमेडियल असेसमेंट। तो वहां पे भी डायग्नोसिस का मतलब क्या होता है, किसी भी कमी का, यानी कि बच्चों के अंदर जो कमी है ना, उन कमियों के बारे में पता लगाना। तो देखिए जो वर्ड्स होते हैं ना, उनका मतलब एक जैसा ही होता है, बस ये पत, ये होता है मेन इंपॉर्टेंट कि वो किस स्थान पर, किस जगह पर और किस उद्देश्य के लिए यूज किया गया है, बस ये डिफरेंस होता है, ठीक है। अब यहाँ पे भी डायग्नोस का मतलब क्या है, आप डिटरमाइन कर रहे हैं, पता लगा रहे हैं। साइकोलॉजी के अंदर भी क्या था, पता लगाना था बच्चों की कमियों के बारे में, तो डायग्नोस का मतलब सेम है।
यानी कि रोग के बारे में पता लगाना, रोग की प्रकृति को जानना, तो ये चीज क्या कहलाती है, आपका डायग्नोस कहलाती है, याद रखना है आपको, ठीक है। आगे चलते हैं। One who looks at the bright side of things. अब ब्राइट साइड ऑफ थिंग्स का मतलब हो गया पॉजिटिव चीजें, यानी कि आप पॉजिटिव सोच रहे हो किसी चीज के बारे में, उसके नेगेटिव पक्ष भी हैं और पॉजिटिव भी हैं, लेकिन आप सिर्फ और सिर्फ ध्यान दे रहे हो उसके पॉजिटिव पक्ष के ऊपर। तो वो इंसान क्या कहलाता है, जो पॉजिटिव चीजों को देखता है, पॉजिटिव साइड को लेता है किसी भी मैटर में। जैसे आप एग्जाम्पल से समझिए, मान लो किसी भी वजह से एग्जाम क्लियर नहीं हो पाया, तो ऐसा इंसान क्या करेगा जो पॉजिटिव होगा, जो ऑप्टिमिस्ट इंसान होगा ना, वो क्या सोचेगा, कोई बात नहीं, कम से कम मुझे ये तो पता चला ना कि मुझे आगे क्या क्या गलतियां नहीं करनी है, मैं फिर से मेहनत करूंगा, मैं फिर से तैयारी करूंगा, और जैसे मैं तैयारी करूंगा और इस बार एकदम एक नंबर की तैयारी करूंगा, एकदम सही जगह से मैं चीज़ों को पढ़ूंगा और मेरा सिलेक्शन होगा ही होगा। तो उसने क्या किया भाई, उसका सिलेक्शन नहीं हुआ तो वो नेगेटिव भी हो सकता था कि छोड़िए मुझसे नहीं होगा, मैं नहीं कर पाऊंगा, लेकिन उसने क्या किया, उसने उस चीज़ की पॉजिटिव साइड को देखा कि कोई बात नहीं, मुझे कम से कम ये तो पता चला ना कि मेरे अंदर कमी कहाँ पे है, तो उसने पॉजिटिव चीज़ को चूज किया। तो ऐसा व्यक्ति जो हमेशा पॉजिटिव चीज़ों की तरफ ध्यान देता है ना, वो आपका ऑप्टिमिस्ट कहलाता है। और एक्चुअल में भी हमें पॉजिटिव ही रहना चाहिए, इस चीज़ को आप याद रखिएगा। बस अपना हंड्रेड परसेंट दीजिए, और जिस दिन आपको लगेगा ना कि आपने अपना हंड्रेड परसेंट दिया है, चीज़ें होंगी, देखना आप, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं, यानी कि जो चीज़ों के अच्छे पक्ष को देखते हैं ना, आपका आशावादी कहलाता है, याद रखना है आपको। आगे चलते हैं। Arrangement in order of occurrence, ठीक है, यानी कि अरेंजमेंट है किसके अंदर, ऑर्डर के अंदर, यानी कि चीज़ों को व्यवस्थित रूप से लगाना, ठीक है। जैसे आप क्या लगा रहे हैं, आप ये लगा रहे हैं, आप कुछ पैकेट्स हैं बिस्किट के, आप उनको एकदम कैसे लगा रहे हैं, एकदम सही तरीके से पूरी लाइन के अंदर लगा रहे हैं। या अगर छोटे बड़े बिस्किट हैं तो आप उनको उसी के अकॉर्डिंग लगा रहे हैं। पहले आपने क्या लगाए, छोटे लगाए, उसके बाद धीरे धीरे जो बड़े वाले थे उनको लगाया, यानी कि आप एक उनको क्रोनिकल जो ऑर्डर है ना उसके अंदर अरेंज कर रहे हैं, एकदम बेस्ट तरीके से उनको व्यवस्थित कर रहे हैं। तो ये चीज़ आपकी क्या कहलाती है, ये आपकी कहलाती है क्रोनोलॉजिकल, यानी कि चीज़ों को अरेंज करना, अक्रेंस करना एकदम बेस्ट तरीके से, ठीक है, याद रखना आप। आगे चलते हैं। Speech delivered without previous preparation आ गया ना आपका, जो मैंने आपको जस्ट अभी पीछे बताया था, आपके सामने फिर से आ गया है। यानी कि वो स्पीच जो आप विदाउट किसी प्रिपरेशन के देते हैं ना, आपने उस स्पीच से कोई भी तैयारी नहीं की है, वो क्या कहलाएगी, आपकी एक्सटेम्पोर कहलाएगी। क्या कहलाएगी, एक्सटेम्पोर। और स्पेलिंग्स को भी आप हंड्रेड परसेंट याद रखिएगा, ठीक है, यानी बिना किसी तैयारी के भाषण देना क्या कहलाएगा, एक्सटेम्पोर, याद रखना। आगे बढ़ते हैं। बाउंड्री ऑफ एन एरिया, अब सीधा और सिंपल सा है भाई, किसी भी चीज़ की बाउंड्री है, ये मान लीजिए ये आपके सामने क्या है, एक खेत है या एक प्लाउट है, कुछ भी लगा लीजिए आप, और इसके चारों तरफ के जो ये एरिया है यानी कि उसकी बाउंड्री, तो ये बाउंड्री क्या कहलाती है, आपकी परिधि कहलाती है। आपको अच्छे से पता है। जैसे आपके पास क्या है, एक ये क्या है, सर्कल है, तो इस सर्कल के चारों तरफ क्या होगी भाई, इसकी परिधि होती है ना। आप किसी भी चीज को ले लीजिए, उसके चारों तरफ का जो एरिया है वो क्या कहलाता है, उसकी पेरीफेरी कहलाता है। क्या कहलाता है, परिधि। तो आपको याद रखना है बाउंड्री ऑफ एन एरिया क्या कहलाएगा, पेरीफेरी कहलाएगा, याद रखिएगा आप, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। A child born after the death of its father, यानी कि वो बच्चा जिसका जन्म उसके पिता की मृत्यु के बाद हुआ है, तो वो बच्चा क्या कहलाएगा, वो बच्चा कहलाता है आपका पोस्थुमस चाइल्ड। अब यहाँ पे आपको पोस्थुमस का मतलब पता होना चाहिए। तो आपने काफी बार न्यूज़पेपर के अंदर पढ़ा होगा कि किसी व्यक्ति को मरणोपरांत क्या मिला है, अवार्ड मिला है। यानी कि मरणोपरांत का मतलब क्या होता है, मरने के बाद। आपने ये चीज़ें न्यूज़पेपर के अंदर, टीवी के अंदर देखी होंगी कि काफ़ी लोगों को जो अवार्ड वगैरह है, जो सम्मान है, उनकी डेथ के बाद दिए जाते हैं, अनाउंस किए जाते हैं। तो इसका मतलब होता है, पोस्थुमस का मतलब होता है मरणोपरांत। तो सीधा और सिंपल सा था, मरणोपरांत, पोस्थुमस का मतलब क्या हो गया, मरणोपरांत, और चाइल्ड का मतलब क्या हो गया, बच्चा। यानी कि वो बच्चा जिसका जन्म उसके पिता के मृत्यु के बाद हुआ है, क्या कहलाएगा, आपका पोस्थुमस चाइल्ड कहलाएगा। सीधा और सिंपल सा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। To be known for bad acts. अब बैड एक्ट्स का मतलब क्या है, बुरे काम। तो यानी कि वो व्यक्ति जो बुरे काम के लिए जाना जाता है क्या कहलाएगा, आपका नोटोरियस। क्या कहलाता है, notorious, N O T O R I O U S. इन स्पेलिंग्स को भी आप याद रखिएगा, हमारा जो स्पेलिंग टॉपिक है ना वो भी आपका साथ के साथ रेडी हो रहा है, तो आप याद रखना इस चीज को, ठीक है। यानी कि बुरे कार्यों के लिए जाने जाने वाला जो व्यक्ति है वो क्या कहलाता है, आपका नोटोरियस, यानी कि हम उसको क्या बोल सकते हैं, कुख्यात भी बोल सकते हैं, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। One who criticise popular beliefs which he thinks is mistaken और अनवाइज, यानी कि वो व्यक्ति जो हमारी लोकप्रिय मान्यताएं हैं ना उनकी आलोचना करता है, उनको गलत बताता है या मूर्खतापूर्ण मानता है, वो व्यक्ति क्या कहलाता है, वो व्यक्ति कहलाता है आपका इकोनोक्लास्ट। क्या कहलाएगा, इकोनोक्लास्ट। और ये जो स्पेलिंग है ना ये काफी बार आपकी पूछी जा चुकी है, तो आपको याद रखनी है I C O N O C L A S T, iconoclast, ठीक है। इसको क्या कहते हैं, इकोनोक्लास्ट। जो व्यक्ति लोकप्रिय मान्यताएं उनकी आलोचना करता है, उनको गलत मानता है, उनको मूर्खतापूर्ण बताता है, ठीक है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। Medical examination of a body after death. अब देखिए सीधा और सिंपल सा है, यानी कि मेडिकल एग्जामिनेशन किया जा रहा है किसका, बॉडी का, और कब किया जा रहा है, मृत्यु के बाद। यानी कि मृत्यु के बाद जब हम जिसको पोस्टमार्टम बोलते हैं ना, तो वो है ये medical examination of a body after death. तो वो क्या कहलाती है, आपकी ऑटोप्सी कहलाती है। याद रखना भी आपको, क्या कहलाती है, आपकी ऑटोप्सी, यानी कि मरने के बाद मृत शरीर की क्या करना, जांच करना, याद रखिएगा आप, ठीक है। आगे चलते हैं। वन हु लव्स बुक्स, यानी कि वो व्यक्ति जो क्या करता है, बुकों से, जो पुस्तक है ना, पुस्तकों से प्यार करता है, जिसको पढ़ना अच्छा लगता है, पुस्तकों से जिसको प्यार है, वो क्या कहलाता है, आपका बिबिलियोफाइल कहलाता है। क्या कहलाएगा, बिबिलियोफाइल। और मोस्ट इंपॉर्टेंट स्पेलिंग है ये, आ चुकी है, इसको याद भी रखना है, B I B L I O P H I L E, bibliophile, याद रखना आप, यानी कि जो पुस्तकों से प्रेम करता है, ग्रंथ प्रेमी, याद रखना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
One who can not be corrected, यानी कि वो जिसे ठीक नहीं किया जा सकता, जिसे सुधारा नहीं जा सकता है, वो क्या कहलाएगा? यानी कि कैन नॉट बी करेक्टेड, जिसे करेक्ट किया ही नहीं जा सकता है, वो कहलाता है आपका इनकरेजिबल। क्या कहलाता है? इनकोरेजिबल। याद रखना आपको, I N C O double R I G I B L E, spelling को भी आप याद रखिएगा। आगे चलते हैं। Someone able to use both hands with equal skills, यानी कि वो व्यक्ति जो अपने दोनों हाथों का और दोनों हाथों में बराबर ताकत है, बराबर स्किल है, ठीक है। यानी कि आप ऐसे समझिए कि कोई व्यक्ति है, वो एक बोर्ड पे क्या कर रहा है, दोनों हाथों से लिख सकता है। इस हाथ से लिखेगा तब भी एकदम सेम और एकदम बेस्ट तरीके से लिखेगा, दूसरे हाथ से लिखता है तब भी एकदम सेम लिखेगा। तो यानी someone able to use both hands with equal skills, तो वह व्यक्ति क्या कहलाता है, वो कहलाता है आपका एम्बीडेक्स्ट्रस। और ये स्पेलिंग है, इसको आप याद रखिएगा, पूछी जा चुकी है। क्या कहलाएगा? एम्बीडेक्स्ट्रस। एम्बी का मतलब ये होता है दो, ठीक है। तो एम्बीडेक्स्ट्रस यानी कि someone able to use both hands with equal skills. आप याद रखिएगा, मैं बार बार रिपीट करवा रहा हूं ताकि आपके माइंड में चीजें सेट हो। तो वह व्यक्ति जो दोनों हाथों का प्रयोग समान दक्षता के साथ कर सकता है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। One who collects coin as a hobby. अब हॉबी का मतलब क्या होता है, यानी कि उसको शौक है कोई भी काम करने का। अब क्या करें, क्या शौक है उसको कलेक्ट करने का, क्या? क्वाइन यानी कि सिक्के, यानी कि वो व्यक्ति जिसको सिक्कों को इकट्ठा करने का शौक है, क्या कहलाता है? नुमिस्मेटिस्ट कहलाएगा। और ये हमने हिस्ट्री की क्लास के अंदर देखा था, जब हम सिक्कों के बारे में पढ़ रहे थे ना, तो वहां पे मैंने ये चीज़ आपको बताई थी। तो देखिए जो पढ़ाई होती है ना वो ऐसे ही होते हैं, आप रेगुलर बस चीज़ों को करते रहिए, आपको खुद नहीं पता होगा कौन सी चीज़ें कहाँ पर पढ़ी हुई काम आ जाएंगी। और मैं आपको कहना चाहूँगा, जो भी तैयारी करते हैं ना, टेंथ लेवल तक की जो चीज़ें हैं ना, वो तो आपको हंड्रेड परसेंट आने ही चाहिए। चाहे फिर वो सोशल साइंस का स्टूडेंट है उसको भी साइंस आनी चाहिए, साइंस का अगर स्टूडेंट है तो उसको सोशल साइंस की चीज़ें भी पता होनी चाहिए, क्योंकि ये एकदम बेसिक है और यहाँ पर चीज़ें एक दूसरे से लिंक होती हैं, ठीक है। ये चीज़ आप याद रखिएगा। तो यहाँ पर ये क्या कहलाएगा आपका नुमिस्मेटिस्ट, ठीक है, यानी कि वह व्यक्ति जिसे सिक्के एकत्र करने का, इकट्ठा करने का क्या होता है, शौक होता है, याद रखिएगा। तो ये आपके 25 क्वेश्चन थे, 25 मैंने आपको कल करवाए थे, तो आपके 50 हो गए। इस तरह से हम रेगुलर चीज़ों को करेंगे और आपके लिए एकदम जो बेस्ट कलेक्शन है ना वो हो जाएगा। आप एस टेट देंगे आगे, आप आगे सी टेट भी देंगे, आप आगे और भी हमारे teachingexams देंगे, आपके लिए ये चीज़ें देखना हंड्रेड परसेंट हेल्पफुल रहेंगी। मैं आपको एकदम बेस्ट मटेरियल तैयार करवा रहा हूँ, याद रखिएगा, ठीक है। तो आज के सेशन में सिर्फ इतना ही था। आगे की जो क्लासेस हैं वो मैं टेलीग्राम ग्रुप पे पहले ही बता दूंगा कि किस टाइम अपलोड होंगी, तो आप टेलीग्राम ग्रुप को हंड्रेड परसेंट ज्वाइन कर लेना। तो आज के सेशन में सिर्फ इतना ही, थैंक यू।